Hello friends, welcome back once again. और अभी हम जो करने वाले हैं वो हम इंग्लिश का ये जो पैसेज आपका आता है उसको करेंगे और बहुत ही इजी तरीके से हम इसको करने वाले हैं। मैं कुछ ट्रिक्स जैसे कि आ, मैंने जब इसको दिया था तो मैं किस तरीके से करती हूँ, देखो सबका अपना अपना करने का तरीका अलग होता है। आप कभी भी मतलब आंख बंद करके कभी किसी को फॉलो मत कीजिएगा, आप खुद से करके देखिए आपको कौन सा मेथड जो है आपको मतलब ईजी लगता है या फिर उस मेथड से आप बहुत जल्दी क्वेश्चंस को कर पाते हैं, तो उस ट्रिक को अपनाइएगा। ओके, मैं आपके साथ अपने अनुभव साझा करूंगी कि मैंने किस मैं किस तरीके से करती हूँ, मुझे कैसे इजी लगता है। अगर आपको लगता है कि आप भी उस तरीके से कर सकते हो और आपको भी वो ट्रिक अच्छी लगती है तो आप उसको ज़रूर फॉलो करना। अगर आपको नहीं समझ आता या फिर आप कोई मतलब देखो क्या होता है, डिफरेंस हर किसी व्यक्ति में होते हैं और सबकी अपने समझने की, क्वेश्चंस को करने की सबकी क्या होती है, अलग-अलग अपनी मेथड्स होते हैं, है ना। तो इस तरीके से तो मैं आप लोगों को बहुत ही इजी तरीके से कुछ ट्रिक्स और टिप्स बताने की कोशिश करूँगी, जिससे कि आप लोगों को जब आप पेपर देने जाओ तो वहाँ पे उस चीज़ का आपको फ़ायदा मिल सके, है ना। अभी तक अगर आपने नहीं देखा है तो सीडीपी का जो आपका इसका पोर्शन था वो कंप्लीट हो चुका है, हिंदी के भी वीडियोज़ आ चुके हैं और ये हम लोग थर्ड मतलब यानी कि वैसे तो हमारा थर्ड पार्ट है, लेकिन हम लोग क्या कर रहे हैं फिफ्टीन फिफ्टीन क्वेश्चन को कर रहे हैं, इसलिए हमारा ये फिफ्थ पार्ट्स है, जिसमें कि हम 28 दिसंबर का जो आपका पेपर था 2021 का, उसका जो इंग्लिश का पोर्शन है उसको हम करेंगे। और अभी 15 क्वेश्चन हम देखेंगे इसमें पैरा से, और जो इसका नेक्स्ट पार्ट होगा पार्ट टू, उसमें आप क्या करोगे, उसमें आप करोगे जो आपके बचे हुए इंग्लिश की पेडागॉजी के क्वेश्चन 15 बचेंगे उनको हम इसमें करने वाले हैं। तो I hope आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे और अपनी पढ़ाई को एकदम कंटिन्यू कर रहे होंगे, क्योंकि इस टाइम जो ये टाइम आपके लिए बचा हुआ है ना, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर अभी भी आपने मतलब चीज़ों को टालना टालना स्टार्ट कर दिया या फिर चीज़ों को एक प्रॉपर वे में नहीं लिया तो फिर आपके लिए पेपर निकालना थोड़ा सा टफ हो जाएगा। इसलिए एक प्रॉपर मोड में आ जाइए पढ़ाई वाले। और मैं आपको एडवाइस करूँगी कि आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस ईयर करो। देखो प्रैक्टिस ईयर से एक तो CTET ऐसा एग्ज़ाम है ना कि CTET में मोस्टली क्वेश्चन रिपीट होते हैं, और जैसे पैसेज की ही बात है तो आप इधर इधर के चक्कर में मत करो। आप जो प्रीवियस ईयर के जो पैसेज हैं, अगर आपने दस पैसेज भी कर लिए ना तो टू हंड्रेड परसेंट श्योर है कि आपका पैसेज में से एक भी नंबर नहीं कटने वाला है। तो चलिए मैं अपनी ट्रिक बता दूं कि मैं किस तरीके से करती हूं, और आप अगर किसी दूसरे तरीके से करते हैं तो आप भी मुझे मैसेज करके बता सकते हो उसमें कमेंट सेक्शन में। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं हमारी आज की क्लास को। ओके, तो मैं क्या करती हूँ, मैं सब लोग कहते हैं कि पहले क्वेश्चंस पढ़ लो, बट मुझे क्वेश्चंस पढ़ के उसके बाद भी मैं जब पैराग्राफ पढ़ती हूँ उसके बाद ही मुझे क्वेश्चन समझ में आते हैं, तो मैं अपना टाइम बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करती हूँ। मैं सीधे से पैरा निकालती हूँ और सबसे फर्स्ट क्या करती हूँ, मैं पैराग्राफ को पढ़ना स्टार्ट करती हूँ। देखो मेरा क्या है, मेरे साथ क्या होता है, जैसे क्वेश्चन क्या होते हैं, क्वेश्चन अलग-अलग दिए होते हैं तो वो याद रखना थोड़ा सा टफ होता है मेरे लिए। मुझे क्या होता है, मैं जैसे पैराग्राफ पढ़ती हूँ ना तो वो उसकी जो स्टोरी है वो मेरे माइंड में एकदम छप जाती है। और ये आपके साथ तब होगा जब आप ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को प्रैक्टिस करोगे, है ना।
तो सब लोग कहते हैं, मैंने भी सुना है कि आप पहले क्वेश्चन पढ़ लीजिए, उसके हिसाब से फिर उसमें आंसर ढूंढिए। तो मेरे साथ ये ट्रिक काम नहीं करती और मैं कभी भी इस तरीके से अपने पैराग्राफ को नहीं करती हूँ। मैं क्या करती हूँ, एक सरसरी नज़र से मैं अपना पूरा एक पैराग्राफ पढ़ती हूँ, उसमें जो आपका एक मतलब सेंट्रल आइडिया टाइप का एक समरी टाइप की मतलब मेरे दिमाग में अपने आप एक स्टोरी की तरह छप जाती है कि इसमें बात किस पर की गई है। और उसके बाद फिर मैं क्वेश्चंस को अपना देखना स्टार्ट करती हूँ और क्वेश्चंस को देखने के बाद मुझे तुरंत पता चल जाता है कि ये वाला मैंने इसमें पढ़ा था, यहाँ पे तो मतलब फटाफट फटाफट मुझे वो चीज़ें पता चल जाती हैं। आप भी ये ट्रिक ट्राई कर सकते हो और मुझे तो मैं इसी तरीके से करती हूँ, मुझे काफ़ी जल्दी मेरा पैराग्राफ भी हो जाता है। तो देखेंगे हम अपने क्वेश्चंस को कि किस तरीके से करना है। तो इसमें दिया है आपका most doctors specially top specialist spend no more than 10 to 15 minutes with a patient. These tips will help you achieve a meaningful exchange to get the best of your doctor's consultation. अब इसमें इन्होंने क्या बताया है कि जो बड़े-बड़े डॉक्टर्स होते हैं, स्पेशली जो टॉप डॉक्टर्स होते हैं, स्पेशलिस्ट होते हैं, वो क्या करते हैं, अपने किसी भी मरीज को 10 से 15 मिनट से ज़्यादा नहीं दे पाते हैं, क्योंकि वो इतने बड़े डॉक्टर्स होते हैं, उनके पास बहुत सारे अपॉइंटमेंट होते हैं। तो मतलब यहाँ पे नीचे कुछ टिप्स दिए जा रहे हैं जो कि अग-, आप अगर मतलब इस तरीके से कंसल्ट करना चाहते हो किसी डॉक्टर से, तो वो आपको यहाँ पे हेल्प करेंगे। अब अगर आपको मान लो इसकी हिंदी नहीं आती है, है ना, तो भी आपको एक देखो, अब इतना तो है ही ना यार, हम लोग टीचिंग की तैयारी कर रहे हैं, अब हिंदी नहीं आती है तब भी आप ट्राई करो कि आप मतलब इंग्लिश से हिंदी बनाना सीख लो, है ना। अगर आप इंग्लिश से हिंदी नहीं बनाओगे तो पैरा आपके लिए थोड़ा सा टफ हो जाएगा। नहीं तो फिर एक और ट्रिक है, उसको भी हम ट्राई करेंगे, पहले हम अपने पैराग्राफ को फिनिश करते हैं। सेकेंड देखेंगे हम, fix an appointment, do it well in advance and reconfirm even if, if the doctor's office is supposed to inform you in case of a change or cancellation, there is no harm in making the call. Be there on time, reach 15 to 20 minutes before the appointment time. This will give you enough time to check in and have your preliminary assessments done. Remember, the doctors have clinics at different locations. Reconfirm the date, time and the exact place of your appointment. यानी कि ये कह रहे हैं कि जब भी आप जाओ तो हमेशा 15-20 मिनट पहले जाओ और एक बार जब आप जाने से पहले रिकन्फर्म कर लो, क्योंकि उनके बहुत जगह पे ऑफिस वगैरह रहते हैं, उनके जो क्लिनिक्स होते हैं। तो ये क्या क-, ये बता, और जो आप अपॉइंटमेंट है उसको पहले से एडवांस में उसको, आ, मतलब कर लेना चाहिए ताकि आपको वहाँ जाके फिर प्रॉब्लम्स फेस ना करनी पड़े। फोर्थ देखेंगे हम, write out your questions, take a few minutes to jot down key questions about your health concerns. These are easy to forget if you Rely to your memory alone. Also, prioritizing questions helps us avoid irrelevant queries that can save time to discuss important issues. अब देखो डॉक्टर के पास जाते हो या कहीं भी आप जाते हो तो आपके जो की पॉइंट्स हैं, आपको जो मेन प्रॉब्लम्स हैं, उनको आप क्या करो, नोट डाउन कर लो। इससे क्या होगा, आपकी जो फालतू की मतलब इधर उधर की बातें होंगी उससे आपका टाइम बच जाएगा और पॉइंट टू पॉइंट आपके जितने भी क्वेश्चंस थे ना, एक तो आपके माइंड पे बहुत ही बोझ नहीं रहेगा और आप आराम से उसको पूछ सकते हो, ठीक है। उसके बाद है be prepare to meet doctors team first. Sometimes you may be asked to meet one of the team doctors, specially if it is your first visit. Sometimes patients object having to be examined by one whom they consider a junior doctor. However, seeing a team doctor contributes to better and more efficient care because minute details are picked up which could have been missed otherwise, है ना। आप क्या करते हैं, कभी-कभी डॉक्टर्स के पास टाइम नहीं होता तो उनका जो जूनियर होता है डॉक्टर वो आपको एग्जामिन करेगा वहाँ पे और मतलब वो बहुत ही अच्छे से आपकी केयर वाइज आपका मतलब ट्रीटमेंट वहाँ पे करते हैं। उसके बाद है कैरी योर लेटेस्ट रिपोर्ट। देखो अगर आप पहले से बीमार थे या आप कहीं पे दिखा रहे तो आपको क्या करना चाहिए, कैरी योर लेटेस्ट रिपोर्ट, यानी कि जो आपकी लेटेस्ट रिपोर्ट है उसको आपको ले जाना चाहिए। It will help the doctor understand the test that have been done recently to avoid retesting, यानी कि क्या करेंगे वो इससे कि आपके जो मतलब मोस्ट इंपॉर्टेंट अभी मान लो फिफ्टीन डेज पहले ही हुए तो रीटेस्टिंग से वो उसको अवॉइड कर देंगे, आपका टेस्ट दोबारा आपको नहीं कराना पड़ेगा। And to know the test that need to be updated, और उन्हें पता चल जाएगा कि कौन सा टेस्ट हमें है अपडेटेड वे में इसको कराना है। तो ये आपकी क्या थी, इसकी समरी थी, है ना। अब हम देखेंगे अपने क्वेश्चंस को। हमने अपने फर्स्ट क्वेश्चंस को, फर्स्ट, फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, according to the passage it is useful to write down and prioritize the questions before the doctor's appointment because it helps us. अब ये क्या कह रहे हैं, अकॉर्डिंग टू द पैसेज. एक बात हमेशा गांठ बांध लो, आपको जब भी आंसर्स करने हैं अकॉर्डिंग टू द पैसेज ही करने हैं, आप कभी भी अपने मन से कोई भी आंसर नहीं लगाना, क्योंकि उनका मेन उद्देश्य ही यही होता है कि आप इस चीज़ का ध्यान रख रहे हो या नहीं रख रहे हो, है ना। तो हम देखेंगे ये कह रहे हैं हमसे कि it is useful to write down your, मतलब आपके जो क्वेश्चन है, जो आपकी प्रायोरिटीज़ हैं, जो आपको क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट पूछने ही पूछने हैं, तो उनको क्या कर लो, आपको उनके मिलने से पहले आप उसको नोट डाउन कर लो, है ना। तो इससे हमें क्या फ़ायदा, इट हेल्प्स अस, ये हमें किसमें सहायता करेंगे। Remember the easy to forget question about our health and not, not ask irrelevant queries. बिल्कुल सही बात है, यानी मतलब इसको भूलेंगे नहीं, आसानी हो जाएगी हमें। About our health and not, और हम उनसे क्या करेंगे, इररिलेवेंट क्वेश्चन ना पूछ के पॉइंट टू पॉइंट, क्योंकि उनके पास क्या होता है, टाइम कम होता है, तो इसमें आपका ऑप्शन वन ही सही हो जाएगा। सेकंड भी पढ़ते हैं हम, share these question beforehand with the doctor, ऐसा कुछ नहीं बताया हमें पैसेज में। Reconsider our doctor's appointment and ensure we get better, जी नहीं, ऐसा भी नहीं बताया। Make sure that we turn up for the appointment, ऐसा भी कुछ हमें यहाँ पे नहीं बताया गया। हमें एक ही बात बताई गई है कि इससे क्या होगा, इररिलेवेंट जो क्वेश्चन है वो हम नहीं पूछेंगे, है ना।
इसमें हमें कहाँ पे, ये देखो हमें फोर्थ वाला इसमें मिल गया है। Write out your questions, take a few minutes to jot question key point key questions और about your health concern, they are easy to forget it if you really और your memory alone. Also prioritizing question helps us avoid irrelevant queries, है ना। तो ये आपका सीधा सीधा किसमें दिया गया है, फोर्थ में एक ऑप्शन आपका इसमें मिल गया आपका, है ना। इस तरीके से आप वापस भी देख सकते हो। तो मैं मतलब मैं पैराग्राफ पढ़ती हूँ ना तो मैं मतलब इतने ध्यान से एक बार पढ़ लेती हूँ उसको कि मुझे क्वेश्चन फिर दोबारा बहुत ही कम ज़रूरत पड़ती है देखने की। बट आप अभी अगर प्रैक्टिस कर रहे हो तो आप ट्राई कर सकते हो इस तरीके से, है ना। पहले आप आंसर को कंफर्म कर लो, उसके बाद एक बार री रीचेक कर सकते हो आप पैराग्राफ में इसको जाके। उसके बाद है आपका carrying with you your latest lab reports helps the doctors too, यानी कि उन्होंने हमसे क्या कहा था कि आपकी जो लेटेस्ट रिपोर्ट है उसको आप साथ में लाइए, ये डॉक्टर को किस में हेल्प करेगी, है ना। तो किसमें हेल्प करेगी ये, प्रीस्क्राइब your medicine faster, नहीं ऐसा कुछ नहीं बताया था हमें इन्होंने, हमें बताया था इन्होंने अवॉइड रीटेस्टिंग, यानी कि हम रीटेस्ट हमें नहीं करना पड़ेगा। तो इस तरीके से जरा से की पॉइंट्स अगर आपने याद रख लिए ना तो आप अपने आंसर तक कंफर्म पहुँच जाओगे, है ना। इसमें गिव your हमें आंसर्स मिल गया और हमें इनसे कोई मतलब नहीं होता है। तो अब हमें यहाँ से चलते हैं, हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Apt title for this passage could be, apt का मतलब होता है अप्रोप्रिएट, यानी कि सुटेबल टाइटल इस पैसेज के लिए क्या हो सकता था। तो ये देखो आपको वहाँ से मतलब जब आपने समरी पढ़ी है ना पूरे पैराग्राफ की, है ना, तो तभी आपको ये आइडिया लग गया होगा कि इसके लिए सुटेबल टाइटल क्या हो सकता है और यहाँ पे किसकी बात करी गई है। तो वहाँ पर ज़्यादातर बात किसकी करी गई है कि जब आप डॉक्टर से कंसल्ट करो तो वो पॉइंट बताए गए हैं ताकि आप डॉक्टर से मतलब ज़्यादा से ज़्यादा आपकी जो आ, मतलब बीमारी है या जो भी है आपकी उसके बारे में आप ज़्यादा से ज़्यादा मतलब बात कर सको डॉक्टर से, ज़्यादा से ज़्यादा उसको बता सको और कम टाइम में आप ज़्यादा बेनिफिट ले सको। देखेंगे हम get the most from your doctor's consultation. हाँ जी, हमें इसी पे बात करी गई है कि आप किस तरीके से आप मतलब मैनेज करो चीज़ों को, कंसल्ट करो ताकि अपने डॉक्टर से ज़्यादा से ज़्यादा आपकी जो बीमारी के बारे में है वो बात आप उससे कर पाओ। देखो सही इसमें देखो ये एक ऐसा एग्ज़ाम है, इसमें कभी-कभी क्या होता है चारों ही ऑप्शन बिल्कुल सही होते हैं, कोई नाइन्टी परसेंट सही है, कोई एट्टी परसेंट, तो आपको मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर देखना होता है जो मतलब टू the point जिसमें बात करी गई है जिस चीज़ के बारे में, और आपको अपने हिसाब से कुछ नहीं करना होता है। आपको जो पैराग्राफ दिया है, जो क्वेश्चन दिया है, सेम मतलब उसी के पर्पस से, उसी के तरीके से आपको चीज़ों को देखना होता है। उसके सेकेंड भी देख लेंगे हम, be aware of the doctor's consultation. तो अवेयरनेस की भी बात करी गई है, बट अवेयर से ज़्यादा वहाँ पे किसकी बात करी गई है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा अपनी क्वेरीज को वहाँ पर सॉल्व कर पाओ। तो ये वाला हमारा इसमें गलत हो जाएगा। डॉक्टर्स कंसल्टेशन सिर्फ इतना ही नहीं है, उसमें बहुत सारी चीज़ें हमें बताई गई हैं। Advantage of doctor consultation, advantage नहीं बताए गए हैं, बल्कि ये बताया गया है इसमें कि किस तरीके से आप ज़्यादा से ज़्यादा डॉक्टर से अपनी क्वेरीज को पूछ सकते हो, है ना।
तो इसका फर्स्ट ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट देखेंगे, the word preliminary in the passage does not refer to, यानी कि आपका ये जो वर्ड दिया गया है ये किस से रिफर नहीं करता है, इसका मतलब क्या होता है। देखो आपने सुना होगा प्री, देखो अगर आपको इंग्लिश नहीं भी आती है तो आप कुछ चीज़ों की ध्यान रखें, इंग्लिश इतनी टफ लैंग्वेज नहीं है। देखना प्री, प्री का मतलब क्या होता है आप सभी को पता है, इस तरीके से ये रूट वर्ड्स होते हैं। क्या होते हैं? रूट वर्ड्स। तो प्री का मतलब होता है पहले, है ना। पहले से हमने क्या देख लिया, हमने यहाँ पे देख लिया क्विक वर्क। क्विक का मतलब होता है जल्दी, जल्दबाजी, यानी कि जल्दी, है ना। तो ये तो प्री से रिलेटेड नहीं लग रहा। उसके बाद इनिशियल, इनिशियल आपने सुना होगा, इनिशियल स्टेज यानी कि शुरुआती, स्टार्टिंग वाला दौर जो होता है, तो ये से रिलेटेड है। ग्राउंड वर्क आपने सुना होगा, ग्राउंड से लगी, यानी कि अ, मतलब शुरुआती जो आपकी ग्राउंड वर्क है, या मतलब एक कहते हैं ना कि वो बहुत ही, अ, मतलब ग्राउंड टच है, तो इस तरीके से मतलब यानी कि शुरुआती एक फर्स्ट स्टेज से। उसके बाद है प्री, तो ट्री वर्ब वर्क पहले ही लिखा हुआ है इसमें, तो ये भी हमारा हो जाएगा। आपका ऑप्शन इसमें कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट वाला, क्योंकि क्विक वर्क इससे रिलेटेड इसमें नहीं है। तो यहाँ पे आप जरा सा अगर दिमाग लगाओगे तो आपका ऑप्शन इसमें बिल्कुल ही सही हो जाएगा। पिक्ड अप, पिक्ड अप का मतलब होता है किसी भी चीज़ को आइडेंटिफाई करना। क्या करना? आइडेंटिफाई करना। अब इस तरीके के जो क्वेश्चन है उसके लिए आपकी वोकैब थोड़ी सी, आ, मतलब आपको बढ़ानी पड़ेगी, क्योंकि ये अगर ये देखो टू द पॉइंट क्वेश्चन होते हैं, अगर आपको इसका मीनिंग नहीं पता है तो आपका आंसर ये हंड्रेड परसेंट गलत ही जाने वाला है। अगर आपको मीनिंग इसका पता है, अब जैसे कि पिक्ड अप, तो आप कहते हैं ना जैसे कि गाड़ी से आ, मुझे पिक कर लेना है ना, मुझे पिक, पिक कर लेना, पिक्ड अप, इस तरीके से पिकअप की कॉल को पिकअप क्यों नहीं किया, इस तरीके से जब बोलते हैं, मतलब देखो जब आप किसी को पिक करोगे तो आप पहले तो आप उसको आइडेंटिफाई करोगे ना वहाँ पे कि वो वो बंदा वहाँ पे है भी या नहीं। तो इस तरीके से भी आप थोड़ा सा अपना माइंड लगा के चीज़ों को यहाँ पे ऑब्जर्व कर सकते हो। तो इसका जो आपका ऑप्शन सही हो जाएगा वो आपका कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन इसमें आपका सही हो जाएगा। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है आपका 126, है ना, देखेंगे हम इसको। According to the passage it is useful to reach the clinic before time because, यानी कि हमें क्लिनिक पे कुछ 15-20 मिनट पहले पहुंचना चाहिए अकॉर्डिंग टू द पैसेज, है ना। तो हमें आ, मतलब क्यों पहले पहुंचना चाहिए, ऐसा क्या रीज़न है, देखेंगे हम। Preliminary assessments can be done. Second है यू कैन लीव अर्ली, ऐसा तो कुछ नहीं बताया कि अगर जल्दी पहुंचोगे तो जल्दी वापस आ जाओगे, है ना। इट्स गुड प्रैक्टिस, यहाँ पे कोई प्रैक्टिस थोड़ी ना चल रही है। उसके बाद है आपका कौन सा, थर्ड वाला। तो थर्ड में क्या है यहाँ पे, preliminary diagnosis can be done by the junior doctors. तो हमें इसके लिए थोड़ी ना जल्दी पहुंचना है कि जूनियर डॉक्टर से हम डायग्नोस करा लें अपना। तो इसमें देखो ये आपका होता है कौन सा मेथड। तो जिस तरीके से मैंने अभी इस क्वेश्चन को सॉल्व किया है, अगर आपको क्वेश्चन नहीं भी आता है तो ये एक तरीका होता है डिस्क्रिमिनेशन मेथड। इससे आप क्या कर सकते हो, जो है उसको तो छोड़ दो, नहीं आ रहा कोई बात नहीं, बट ऐसे सेंटेंसेस को ढूंढ लो जो कि नहीं है, तो जब जो नहीं है वो हट जाएंगे तो जो फिर है वो आपका बच जाएगा, है ना। इस तरीके से भी आप बहुत सारे क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हो। ये बेस्ट ट्रिक है और मैं इसको बहुत ट्राई करती हूँ। जब भी मुझे क्वेश्चन नहीं आता था तो मैं क्या करती थी, मैं निगेटिव पॉइंट्स यानी कि जो होते थे उनको हटाना, ये तो नहीं है, ये तो नहीं, तो लास्ट में आपके पास क्या होता है, एक ऑप्शन इसमें बच जाता है, तो आपका इसका फर्स्ट ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा, है ना। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, 127। Read the following statements and select the correct option. अब यहाँ पे स्टेटमेंट्स और अजम्पशन वाला आपका दिया है, इसमें देखेंगे हम। Before visiting your doctor write down your key questions. हाँ जी बिल्कुल, हमें पैराग्राफ में ये बताया गया था कि आप की पॉइंट्स को अपने नोट डाउन कर लीजिए। Seeing a team doctor is not helpful at all. अब ऐसा तो इसमें नहीं है कि एक अगर टीम डॉक्टर आपको देखता है तो आपके लिए ए मतलब हेल्पफुल नहीं होगा। तो ये आपका क्या है, ए इसमें सही है पर बी आपका गलत है। जहाँ पर आपका ये ऑप्शन होगा वही सही हो जाएगा। A is true and B is false, आपका फर्स्ट वाला ही ऑप्शन इसमें क्या है, सही है, है ना। तो इस तरीके से आपको क्वेश्चन को सॉल्व करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम 128। इसमें क्या है, which parts of the following sentence contains an error, यानी कि यहाँ पे चार आपको पार्ट्स दिए हैं, यहाँ पे कोई एक पार्ट्स ऐसा है जहाँ पर क्या है उसमें एरर है, तो वो एरर आपको क्या करनी है, ढूंढनी है, है ना। He had the audacity to tell his boss on his face that it was his fault, यानी कि क्या है, he had the audacity to tell his boss, है ना, कि देखो इसके मतलब क्या होता है, टेक बोल्ड रिस्क, यानी कि ऑडिसिटी का मतलब आपका क्या होता है, ऑडिसिटी मीन्स होता है टेक बोल्ड रिस्क, यानी कि आपके मतलब जो बड़े जोखिम या बोल्ड रिस्क आपको क्या करने, ही हैड the audacity, उस यानी कि उसको क्या था, बहुत एक बड़ा बड़ा खतरा था या एक बहुत बड़ा रिस्क था, टू टेल his boss, अपने बॉस से कहने के लिए, ऑन his face. आपकी मिस्टेक यहीं पे है, ऑन his face नहीं होता है, ये आपकी जो प्रीपोजिशन टॉपिक है वहाँ से है। तो यहाँ पे क्या होता है, इन his face, तो आपका जो ऑप्शन गलत है इसमें आपका सी गलत है। अब सी आपका कहाँ पे दिया गया है, आपका सी दिया गया है फोर्थ में। ये चीज़ हमेशा ध्यान रखना। देखो यहाँ पे इन्होंने वन में तो ए दे दिया, टू में इन्होंने डी दे दिया है, और थ्री में भी यानी कि उल्टा सीधा घुमा दिया। आधा तो दिमाग ऐसे ही चकरा जाता है, हमें लगता है फर्स्ट का ए और सेकंड का बी और थर्ड का सी, फोर्थ का डी, इस तरीके से नहीं। अभी ये घुमाने के लिए आपको क्या करते हैं कि देखो प्रेशर तो होता ही है जब पेपर होता है, तो उसमें ये छोटी छोटी मिस्टेक आपके पेपर को बिगाड़ सकती है, इन पर ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे हमें कौन सा चाहिए, हमें सी चाहिए, तो सी हमारा किस में दिया है, फोर्थ में दिया है, इसलिए जो आपका ऑप्शन सही हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा, फोर्थ वाला आपका इसमें सही हो जाएगा। तो यहाँ पे आपका क्या है, यहाँ पे आपका जो है ये वाला पैसेज हमारा ख़त्म हो गया है। देखो मैं एक आपको बात बताना चाह रही हूँ, जैसे कि मान लो हमने क्या करा, हमने पहले पैसेज पढ़ लिया, क्या पढ़ लिया, पैसेज पढ़ लिया है ना, और फिर से हम अपने क्वेश्चंस पे आए। अब आपको अगर आपकी इंग्लिश थोड़ी सी भी अच्छी होगी तो आप क्या करोगे, आप उसको एक स्टोरी फॉर्म में वो आपके दिमाग में कहीं ना कहीं रहेंगे पॉइंट्स। तो जब आप क्वेश्चंस को देखोगे तो पहले तो आप ऑप्शन देखकर आपको आंसर याद आ जाएगा, और नहीं भी आता है तो आप क्या करते हो, एक बार फिर से अपने पैसेज पे जाके उसको रिकन्फर्म कर लेते हो। ये वो तरीका है जो मैं यूज़ करती हूँ। कुछ लोग क्या करते हैं, पहले आते हैं वो क्वेश्चंस को पढ़ते हैं, उसके बाद फिर वो पैसेज को पढ़ते हैं, उसके बाद फिर से वो मतलब दोबारा आते हैं फिर से क्वेश्चंस को पढ़ते हैं। तो बात देखो एक ही है, टाइम उतना ही लगना है। आप देखो कि आपके लिए कौन सा बेस्ट मेथड है, आप उसको चूज़ करो। ओके, चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चंस पे। देखेंगे हम जो बचे हुए क्वेश्चंस में फिर से आपको एक पैराग्राफ दिया है, इसको पढ़ेंगे हम और उसके बाद इसमें जो आंसर्स दिए गए हैं उनको करने का प्रयास करेंगे। ठीक है। Millions of Indians kept their date with rare celestial events of the evening star Venus crossing the face of the sun on Tuesday, the 8th June 2004, even though the weather played spoil sport in several parts of the country, denying perfect viewing. ठीक है, अभी ये, ये कुछ बात कर रहे हैं इवनिंग स्टार यानी कि वीनस के बारे में बात कर रहे हैं कि वीनस जो स्टार है आपका, ये बहुत ही रेयर कंडीशन होती है जब वो क्या करता है, इसको जो मतलब वीनस स्टार है आपका जो आपको एट्थ जून को दिखता है, crossing the face of the sun यानी कि सन के सामने से निकलता है जब वो कौन, वीनस, तो इसको क्या कहते हैं, celestial event of the evening star. Evening star किसको कहते हैं हम, वीनस। वीनस को कहते हैं शुक्र ग्रह, है ना। तो जब ये उसके सूरज के सामने से निकलता है तो उसको हम क्या कहते हैं, सेलेस्टियल इवेंट। इस तरीके का ये आपका कब हुआ था, एट्थ जून 2004 यानी कि 2004 में ये हुआ था। और उस टाइम पे जो आपका मौसम है वो क्या होता है, स्पॉइल स्पोर्ट की तरह in several parts of the country. Huge crowds of young and old thronged planetariums in cities across the country in the morning to get a view of the Earth's closest planet making its first touch with the sun at 10:46 a.m. Uh, Venus looked like a small black dot against a giant bright sun when it began the transit is 11:06 a.m. Planetariums in the four metros and other cities had made special arrangements for the public to view the event by putting up solar filter telescopes and binoculars. क्या बता रहे हैं, यानी कि इतने बजे पे ये मतलब ये जो घटना हुई थी उसके लिए क्या करें, बहुत मतलब जो मेट्रो सिटी, मेट्रो सिटी कहते हैं बड़ी सिटी को, है ना, तो वहाँ पर क्या किया उनको, मतलब चार जगह पे, चार शहरों में इनको देखने की व्यवस्था करी गई थी। किससे? क्योंकि देखो आप जो भी ये इक्लिप्स वगैरह होते हैं इनको आप अपनी नग्न आंखों से नहीं देख सकते हो, तो इसके लिए आपको जो मतलब ग्लासेस वगैरह होते हैं, टेलीस्कोप वगैरह होते हैं, उनका यूज़ आपको करना पड़ेगा। नेक्स्ट देखते हैं, an hour after the transit began, weather suddenly changed in several states, bringing rain. The rain and a cloudy sky prevented enthusiastic sky gazers from getting a perfect view of the transit, but people waited anxiously for more than 3 hours to catch a glimpse of Venus, है ना। Their patience finally paid off when the skies cleared in the evening to offer a perfect view of the third contact of Venus with the sun. 4:37 p.m. The transit ended at 4:50 p.m. when Venus was visible outside the solar disk. Today's was the first Venus transit to be visible from India in 130 years. Another transit 122 years ago was not visible from India. The next transit will occur in 2012 at night, so it will not be visible in India. The next transit will occur in 2012 at night, so it is, will not be visible in India. The mini eclipse when Venus moved across the face of the sun lasted for over a period of 6 hours. This is known as the Venus transit and occurs only twice every century or so. यानी कि प्रत्येक 100 वर्षों में ये कितनी बार होता है? दो बार, है ना। उसके बाद इसको क्या, ये मिनी इक्लिप्स होता है when Venus, यानी कि जब शुक्र है ना वो सूर्य के सामने आ जाता है across the face, sun lasted for over a period of 6 hours, यानी कि सन जो है आपका 6 आवर्स के लिए छुप जाता है। This is known as the Venus transit. इसको क्या कहते हैं हम? वीनस ट्रांजिट कहते हैं, ठीक है। अब हम इससे देखेंगे क्वेश्चन हमने देख लिया इसमें कि हमें वीनस के बारे में बताया गया है, जो ट्रांजिट होता है लोग उसको देखते हैं, और ये मतलब कितने साल में कितनी, मतलब कितने साल में कितनी बार होता है, ये कब हुआ, तो, तो ये मेन पॉइंट जो है हमारे दिमाग में पहले से ही क्लिक हो जाते हैं, है ना। अब हम देखेंगे क्वेश्चंस को, क्वेश्चन देखते ही हमें अ, अ, पता लग जाएगा कि हमने ये पॉइंट कहाँ पे देखा था। तो देखेंगे हम अपना फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट है आपका, what was the rare celestial event which millions of Indians had come to watch on 8 June 2004। तो इसमें क्या हुआ था, जो 8 जून को आपको 2004 को जो इक्लिप्स हुआ था वो कौन सा इक्लिप्स था जिसको कि मिलियंस ऑफ इंडियंस वहाँ मतलब क्या कर रहे थे, देखने आए थे। तो आपको पता है कि हमने पूरे में किसकी बात करी है, हमने बात करी है ट्रांजिट ऑफ वीनस की, है ना। तो यहाँ पे लूनर इक्लिप्स नहीं हुआ था, सोलर इक्लिप्स नहीं हुआ था, पार्शियल इक्लिप्स भी नहीं बताया गया, हमें ट्रांजिट ऑफ वीनस बताया गया। देखा आपने कितनी आसानी से आपको क्वेश्चन में आंसर मिल गया और आपको दोबारा से पैरा देखने की भी जरूरत इसमें नहीं पड़ी है, है ना। देखते हैं हमारा नेक्स्ट उसमें, ठीक है, हम अपना next question, what played a spoil sport During the viewing of the rare celestial event, यानी कि जो आपका सेलेस्टियल इवेंट होता है उस टाइम पे स्पॉइल स्पॉट, यानी स्पॉइल सेलेस्टियल जो इवेंट होता है उस टाइम पे क्या होता है, तो उस टाइम पे इसका मतलब जो होता है वो सीधा आपका होता है rain and cloudy sky. Okay, तो जो आपका ऑप्शन है इसमें वो कौन सा सही हो जाएगा, फोर्थ वाला ऑप्शन है आपका इसमें सही हो जाएगा। कुछ इसमें आपके ऑप्शंस जो होते हैं टू द पॉइंट होते हैं, जैसे भी किसी वर्ड का मीनिंग है, मीनिंग आपको अगर आ रहा है तो ठीक है, नहीं तो आप उसको नहीं कर पाओगे। लेकिन एक चीज़ आप ध्यान रखना, आप कभी भी, क्योंकि CTET जहाँ पर निगेटिव मार्किंग नहीं होती है तो वहाँ पर आप कभी भी क्वेश्चन को छोड़ के नहीं आना। ओके, आपको वहाँ पे 150 में से 150 अटेम्प्ट तो करने ही करने हैं हर हाल में, उसके बाद मतलब छोड़ना नहीं है एक भी क्वेश्चन को। तो इसका कुछ फैक्चुअल क्वेश्चन होंगे, उसके लिए आपको क्या करना, जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे तो आपको चीज़ें आपके प्रैक्टिस में आ जाएंगी, है ना। इसीलिए हम ये सीरीज चला रहे हैं कि आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कर सको और ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को समझ सको कि किस तरीके से चीज़ें वहाँ पर आपको पेपर में मिलने वाली हैं। उसके बाद है हमारा what was the small black dot that appeared in the sky, यानी कि जब वो हमारी घटना होती है उस टाइम पे एक small black dot that appeared in the sky वो क्या होता है। तो हम तब से पढ़ते आ रहे हैं कि वीनस होता है, वीनस सूर्य के आगे आ जाता है तो वो एक स्मॉल ब्लैक डॉट की तरह हमें वहाँ पे अपीयर्ड मतलब कि नजर आता है या प्रतीत होता है, है ना। तो हम वीनस की ही बात करी गई पूरे पैराग्राफ में, तो इसका भी जो ऑप्शन आपका सही हो जाएगा कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। तो इस तरीके से मुझे बहुत ईजी रहता है। पहले आप अगर पैराग्राफ पढ़ लेते हो और उसके बाद फिर आप जितने भी क्वेश्चंस हैं उनको करते जाओ तो बहुत कम ही आपको ऐसी ज़रूरत पड़ती है कि आपको वहाँ पर पीछे उसमें जाकर देखना पड़े, है ना, इस तरीके से। नेक्स्ट चलेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है आपका 132, read the following statements. Statements वाला आपका क्वेश्चन आ गया है। तो ये है this was the transit of Venus to be visible from earth. Okay, उसके बाद है आपका next such transit will occur in 2012, यानी कि दोनों ही इसमें सही है और आपकी दोनों बातें क्या इसमें पैराग्राफ में करी गई हैं। This was the transit, ये जो ट्रांजिट था वीनस का to be visible from earth, यानी कि अर्थ से दिखता है, ठीक है, दिखा था जो भी था वो 2004 वाला, है ना। उसके बाद है next such transit will occur in, अब इसी तरीके का जो एक ट्रांजिट होगा वो कब होगा, 2012 में, बट ये हमें दिखेगा नहीं क्योंकि ये कब होने वाला था, ये रात में होने वाला था, ऐसा हमें वहाँ पे बताया गया था। तो यहाँ की नहीं, both A and B are correct, है ना। तो इसमें आपके क्या हो गए, दोनों ही ऑप्शन इसमें आपके सही हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम 133, इसमें है इवनिंग स्टार मॉर्निंग स्टार, ये आपका ज्योग्राफी का भी क्वेश्चन है। इवनिंग स्टार मॉर्निंग स्टार है ना, चमकता हुआ तारा, और जो हमारी मतलब पृथ्वी की बहन, इस तरीके के जो नाम है वो किसको दिए गए हैं, वो सारे ही नाम आपको किसके दिए गए हैं, वीनस को दिए गए हैं ना। देखो एक तो जिसकी बात होती ना है, हमारा आंसर जो है आसपास उसी के मंडराता रहता है, तो इसमें कितने का ही ऑप्शन आपका क्या है, वीनस है, है ना। तो इसमें भी हमारा थर्ड ऑप्शन यहाँ सही हो जाएगा। इस तरीके को आपको अपनी अप्रोच रखनी पड़ती है। देखेंगे हम अपना next question, which of the following words is opposite in meaning to the word enthusiastic as used in the passage. यानी कि पैसेज में जो इंथुसियास्टिक जो आपका वर्ड यूज़ करा गया है इसका अपोजिट मीनिंग। अब देखो अगर आप ये आपका क्या है, ये फैक्ट बेस्ड ही क्वेश्चन, अगर आपको अपोजिट मीनिंग्स आते हैं तो आप इसको कर पाओगे, अदरवाइज आप तुक्का लगा भी सकते हो, तो वो आपका डिपेंड करता है आपके लक के ऊपर कि आपका कितना सही जाएगा। तो जब आप ये देखो मीनिंग्स ऐसी चीज़ है, जितना आप प्रैक्टिस करोगे चीज़ों को उतनी वो आपके माइंड में रह जाती हैं। तो इंथुसियास्ट मतलब होता है किसी चीज़ को लेकर बहुत ही जुनूनी होना, यानी कि आपके अंदर जुनून होना, किसी चीज़ को लेकर बहुत ही प्यार होना, तो इस तरीके का। अब इसका क्या एक्साइटेड का तो मतलब यही होता है एंथुसियास्टिक, है ना। ईगर, ईगर का भी मतलब यही होता है। और इसका आपका इम्पेशेंट, यानी कि जब हमसे जैसे कुछ बहुत अच्छा होने वाला तो हमसे क्या होता है, सब्र नहीं होता है। ईगर यानी कि कहते हैं ना eagerly waiting for this event या एनी पर्सन, तो इसमें क्या कहते हैं मतलब बहुत ही मतलब बेसब्री से आप, तो ये तीनों ही वर्ड हमारे कैसे हो गए, उसी से रिलेटेड ये सेम मीनिंग हो गया, लेकिन इनडिफरेंट ये आपका क्या हो जाएगा, ये उसका अपोजिट वर्ड इसमें हो जाएगा। तो आपका जो ऑप्शन है इसमें टू सही हो जाएगा। इस तरीके से आपको क्वेश्चन और आंसर को इसमें पकड़ना होता है। ओके, चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है आपका spoil sport para one means a person who. मैंने आपको बहुत बार बताया है कि जो स्पॉइल स्पोर्ट्स का मतलब होता है, इसका जो मीनिंग होता है वो आपका होता है स्पॉइल्स अदर्स प्लेजर, यानी कि ऐसा व्यक्ति जो दूसरों की खुशियों को बर्बाद करना चाहता हो, उसको हम क्या कहते हैं, स्पॉइल स्पोर्ट्स मैन। ठीक है, तो यहाँ पे भी जो हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा आपका, वो ऑप्शन आपका फोर यहाँ पे सही होने वाला है। तो यहाँ पर हमारे जो 15 क्वेश्चन हैं वो कंप्लीट हो चुके हैं, पैरा हमने अपने दोनों ही कंप्लीट कर लिए हैं और I hope आप लोगों को समझ आया होगा। मैंने बहुत ट्राई किया कि मैं आपको बहुत ही अच्छे से और जिस तरीके से मैं पैराग्राफ को अटेंड करती हूँ मैं आपको वो सिखा सकूँ, और मेरी ये कोशिश हमेशा जारी रहेगी। तो आप लोग जुड़े रहिएगा मेरे साथ और थैंक यू सो मच आप सभी को यहाँ तक देखने के लिए। और मिलती हूँ फिर एक नेक्स्ट वीडियो में कुछ न्यू टॉपिक के साथ, कुछ नए क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा और अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू करते रहिएगा। Thanks for watching. जय हिंद।